कार में चौड़ा होकर बिना सीट बेल्ट लगाए पीछे बैठने वाले लोग अब अपनी पुरानी आदत बदल लीजिए, नहीं तो बहुत महंगा पड़ने वाला है। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने अब कार में बैठे सभी लोगों के लिए सीट बेल्ट लगाना अनिवार्य कर दिया है। वैसे लोग जो इस नियम को फॉलो नहीं करेंगे उन पर कड़ी कार्रवाई के सख्त निर्देश नितिन गडकरी ने दे दिए हैं और साथ ही कार कंपनियों को भी उन्होंने कई सुधार करने के निर्देश दिए हैं, जो हम आपको आगे बताएंगे। कार कंपनियों को इससे संबंधित क्या अहम सुझाव दिए गए हैं और अब जितनी भी कारें आएंगी उनमें क्या नया सिस्टम लगा होगा और किस घटना के कारण अचानक केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने इस पर निर्णय लिया है और सीट बेल्ट न पहनने के कारण एक आदमी पर कितना जुर्माना लगाया जाएगा, सब आपको बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। इस रविवार को टाटा सन्स के पूर्व चेयरमैन साइरस मिस्त्री की सड़क हादसे में दुखद मौत हो गई थी, जब वह अपनी मर्सिडीज कार में सवार होकर अहमदाबाद से मुंबई जा रहे थे। यह हादसा तब हुआ जब साइरस मिस्त्री पीछे की सीट पर बैठे थे और उन्होंने सीट बेल्ट नहीं लगाया हुआ था। इस घटना के बाद पूरे देश में इस बात की बहस छिड़ी हुई है कि पीछे वाले सीट पर बैठने वाले लोगों को भी सीट बेल्ट लगाना अनिवार्य कर दिया जाए। इस घटना पर नितिन गडकरी ने दुख जताया। साथ ही ड्राइविंग के समय कार में सीट बेल्ट न लगाने के कारण उन्होंने साइरस मिस्त्री को गलत भी ठहराया। जैसा कि हम और आप जानते हैं कि अभी कार के ड्राइवर और उनके बगल में बैठे को ड्राइवर को सीट बेल्ट लगाना अनिवार्य होता है और ऐसा न करने पर ट्रै-, ट्रैफिक पुलिस आपका अच्छा खासा चालान काट लेती है। पहले सीट बेल्ट पहनना केवल फ्रंट में बैठे लोगों के लिए ही अनिवार्य था, लेकिन इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना के बाद अब सरकार ने नियम में कई बड़े बदलाव किए हैं और इन नियमों पर सख्ती से पालन करवाने के निर्देश भी दिए गए हैं। अब बैक सीट पर बैठने वाले पैसेंजर को भी हर हाल में सीट बेल्ट लगाना होगा, नहीं तो उन्हें भारी जुर्माना भरना पड़ेगा। पुरानी और गलत आदत जो आपने पाल रखी है उसे बदल लीजिए, नहीं तो ट्रैफिक पुलिस तो बदलवा ही देगी, क्योंकि इसे लेकर ऑर्डर सीधा ऊपर से नितिन गडकरी ने भेजा है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कल 6 सितंबर यानी मंगलवार को एक कार्यक्रम में इस बात की घोषणा की कि सभी पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट लगाना अनिवार्य वाले निर्णय के लिए अगले 3 दिन के अंदर एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, जिसमें बैक सीट पर सीट बेल्ट नहीं लगाने वाले पैसेंजर से कितना जुर्माना लगाया जाएगा इस बारे में सब कुछ साफ-साफ निर्देशित किया जाए। इसमें तेजी से सुधार हो सके इसके लिए उन्होंने कहा है कि कार कंपनियों को भी साफ-साफ हमने निर्देश दे दिया है कि अब हर नई कार में पिछली सीट पर बैठे लोग अगर सीट बेल्ट नहीं लगाते हैं तो उस स्थिति में अलार्म बजता रहे, ऐसा सिस्टम लाया जाए। इसीलिए सभी कार कंपनियां इसे अनिवार्य करने में अभी से ही जुट गई है।
अभी तक सिर्फ आगे की सीट के लिए ही सभी कारों में अलार्म अनिवार्य किया गया था, जिसमें आप आगे बैठे पर अगर सीट बेल्ट नहीं लगाते हैं तो अलार्म तब तक बजता रहता है जब तक आप सीट बेल्ट नहीं लगा लेते। यह फंक्शन आपकी सुरक्षा के लिए, आपको सीट बेल्ट लगाने को याद दिलाने के लिए लाया गया था। लेकिन अब आगे, आगे से जितनी भी कारें आएंगी उनमें पीछे बैठने पर भी अगर आप सीट बेल्ट नहीं लगाते तो अलार्म तब तक बजता रहेगा जब तक आप सीट बेल्ट नहीं लगाएंगे। अगर आप सोच रहे हैं कि सरकार के इस तरह के निर्णय आपको परेशान करने के लिए या सरकार अपनी झोली भरने के लिए कर रही है तो आप बिल्कुल गलत हैं। जितने भी निर्णय लिए जा रहे हैं इनमें सिर्फ और सिर्फ आपकी सुरक्षा को ध्यान में रखा जा रहा है, क्योंकि एक आंकड़े के मुताबिक सड़क हादसे में सबसे ज़्यादा लोग भारत में ही मरते हैं और उनमें से भी मरने वालों की संख्या वैसे युवाओं की ज़्यादा है जिनकी उम्र 18 से 34 वर्ष के बीच होती है। नितिन गडकरी ने कहा है कि पिछले आठ साल में हमने कई सारे प्रयास किए, लेकिन सड़क हादसे कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। इसलिए हम इसमें कुछ नए चीज़ों को जोड़ने की जरूरत थी जिस पर हम काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा, हमारा मकसद जुर्माना लेना नहीं बल्कि लोगों को सुरक्षित रखने के लिए जागरूकता फैलाना है। साथ ही उन्होंने कहा, हमारे सरकार का लक्ष्य है कि 2024 तक सड़क हादसों में हम 50 प्रतिशत की कमी ला पाएं। नितिन गडकरी कितने जिद्दी और कर्मठ है यह बात किसी से छिपी हुई नहीं है और एक बार जब वह ठान लेते हैं तो उनके सामने मुश्किलें चाहे जैसी भी हो उसका सम, उस समस्या का समाधान हुए खोज ही लेते हैं। ऊपर से तीन दिन के अंदर सख्त निर्देश दिया जाएगा कि कार में पीछे बैठने वाले लोग अगर सीट बेल्ट नहीं लगाते हैं तो ऐसे लोगों से सख्ती से निपटा जाए और फाइन भी लगाया जाए। इस खबर को बताने का मकसद मेरा आपको डराना नहीं था, बल्कि आपको जागरूक करना था, आपको सुरक्षित रखना था। कोई भी स्टाइल, कोई भी चीज़ आपके जान से बढ़कर नहीं है, इसलिए जब भी कार की सवारी कर रहे हो और पीछे बैठे हो तो सीट बेल्ट लगाने की आदत डाल लीजिए, यह आपको सुरक्षित रखेगा। अगर नहीं लगाएंगे तो ऊपर से तो ऑर्डर आ ही गया है। अगर आप इस वीडियो के अंत तक आ गए हैं तो एक अच्छे नागरिक होने का कर्तव्य निभाइए, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग जागरूक हो सके, क्योंकि लोग जागरूक होंगे तभी इस तरह के हादसे में कमी आएगी। बाकी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Janta Junction. कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी हैं विशाल। बहुत बहुत धन्यवाद।